हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि Fyers पे कोड जनरेट करके ऑटोमेशन से ऑर्डर कैसे लगाए जाते हैं। तो जैसे कि आपको पता होगा NextLevelBot है, इसके जरिए आपको ऑर्डर लगाने पड़ेंगे। एंड ये मेरा Fyers का अकाउंट है, आप देख सकते हो कि वर्किंग ऑर्डर के अंदर जीरो ऑर्डर है एंड वैसे ऑल के अंदर ट्वेंटी वन है, क्योंकि मैं ट्वेंटी वन ऑर्डर पहले ही चेक कर चुका हूँ। एंड सेकेंड ये मेरा Tradingview account है, जिसके लिए आपको एक ट्रायल अकाउंट चाहिए। अदरवाइज आपके पास ट्रायल अकाउंट नहीं है तो आप हंड्रेड रुपीज़ में परचेज कर सकते हो ट्रायल अकाउंट। एंड ये हमारी वेबसाइट है, फोर नाइन्टी नाइन में आप Fyers, Zerodha एंड Upstox किसी भी जगह आप ऑटोमेशन ट्रेडिंग कर सकते हो। ए पी आई आपको लेनी पड़ेगी, Fyers फ्री ए पी आई देता है, अदर आपको चार्ज करते हैं ए पी आई का। तो हम बीटा टेस्टिंग, ये बीटा सेंटेक्स है, इस पर हम क्लिक करेंगे ऑर्डर डालने के लिए। एंड मैं आपको काफ़ी सारे ऑर्डर दिखाऊंगा कैसे लग रहे हैं, जिससे कि आपको आइडिया हो जाएगा कि Fyers के ऑर्डर कैसे बनाए जाते हैं। आप ऑटोमेशन ट्रेडिंग मोबाइल से भी कर सकते हो, पी सी से भी कर सकते हो, और इसी तरीके से आप Zerodha Upstox पे भी कर सकते हो। बट मैं जो पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट ले रहा हूँ अभी Fyers का ले रहा हूँ, सेम यही तरीका आप Zerodha और Upstox पे भी कर सकते हो। तो मैंने सेंटेक्स पेज पे खोला तो कुछ इस तरीके का पेज खुल गया। हमने रेगुलर क्लिक करा, यहाँ पर हम कोई स्क्रिप्ट का नाम लेंगे, हमने एन टी पी सी सेलेक्ट कर दिया, एन एस ई सेलेक्ट कर दिया, क्वान्टिटी में वन डाल दिया, बाय करना है, मार्केट लिमिट ऑर्डर लगाऊंगा मैं, क्योंकि लिमिट में ये होगा कि मार्केट में एक क्वांटिटी क्या बाय करना, तो लिमिट, बाकी सारे ऑर्डर दिखाऊंगा मार्केट को छोड़ के। तो मैंने लिमिट ऑर्डर सेलेक्ट करा। उसके बाद प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट जब सेलेक्ट करना है हमें इसके अंदर Fyers के अंदर, जब हमें डिलीवरी लेनी है, सी एन सी मतलब डिलीवरी, तो हमें डिलीवरी नहीं लेनी, इंट्राडे में काम करना है। And P R one, P R क्या है मैं आपको बता दूं। लिमिट ऑर्डर में जैसे कोई चीज़ सौ रुपये की होती है और आप उसे निन्यानवे रुपये डाल के बिड लगाते हैं, वैसे ही इसके अंदर क्या होता है, जब आपका जो चीज़ आपकी ट्रिगर होगी, कंडीशन मैच होगी एंड उससे एक रुपये नीचे आपकी बिड लग जाएगी। इसे आप परसेंटेज में भी सिलेक्ट कर सकते हो और विदाउट परसेंट भी। तो ये सारी चीज़ें मैंने फिलअप करी, जनरेट करा एंड कॉपी कोड का बटन आया, इस पर कॉपी करना, ऑटोमेटिक कोड कॉपी हो जाएगा। मैं अपने Tradingview अकाउंट पे चलता हूँ। तो यहाँ पर आप किसी भी इंडिकेटर या किसी भी स्ट्रेटजी के साथ ऑटोमेशन ट्रेडिंग कर सकते हैं, बट मैं हॉरिजॉन्टल लाइन लूँगा और इसका रीज़न ये है कि हॉरिजॉन्टल लाइन पे मैं ट्रिगर फास्ट ट्रिगर करा पाऊंगा। अगर मैं इंडिकेटर लगाऊंगा तो मुझे कंडीशन मैच होने का टाइम देना पड़ेगा एंड वो कम कंडीशन मैच होगी जब मेरा ऑर्डर जाएगा, तो इसलिए मैंने ये हॉरिजॉन्टल लाइन ले ली। अब हॉरिजॉन्टल लाइन की जो कंडीशन है वो ये है, जैसे ही कैंडल इस पर टच करे ऑर्डर लग जाए। तो अभी हम वेट नहीं करेंगे कैंडल के टच होने का, हम जानबूझ के टच कराएंगे। आप देख सकते हो यहाँ एक अलर्ट्स बन गया है, हम जानबूझ के टच कराएंगे जिससे कि हम देख सके कि ऑर्डर जा रहा है नहीं जा रहा। तो जैसे आपको पता है रेगुलर का लिमिट ऑर्डर है एंड मैं इसे ट्रिगर कराने जा रहा हूँ। मैंने कैंडल के बिल्कुल इसको फ्रंट पे रख दिया है एंड जैसे ही कैंडल मूवमेंट करेगी एक अलर्ट्स आएगा, जैसे यहाँ आया एंड मैं Zerodha Fyers पे जाऊंगा तो यहाँ पर वो ऑर्डर दिख जाएगा। आप ये देख सकते हो ऑर्डर टाइप बाय है और सॉरी ऑर्डर बाय है एंड टाइप लिमिट है, लिमिट ऑर्डर डाला था। मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ। इसी की तरीके से मैं आपको काफ़ी सारे ऑर्डर दिखाने वाला हूँ, इसलिए मैं कैंसिल कर रहा हूँ। ये एक डेमो वीडियो है।
अब दोबारा से हमें इसे करना है। अब क्या है कि इस जो कोड है इसको रीसेट करने के लिए आपको दोबारा एक नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर देना है, जैसे मैंने Zerodha पे करा फिर Fyers पे कर देना है। इससे क्या होगा, जो भी कोड आपने बनाया तो रीसेट हो जाएगा। अब फिर से मैं रेगुलर पे आया, यहाँ पर मैंने कुछ सेलेक्ट करा, एन टी पी सी सेलेक्ट कर लेता हूँ दोबारा, N C P N S C में ऑर्डर लगाना है, क्वांटिटी एक है, बाय करना है, आप बाय सेल कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हो। अब मैं एस एल एम ऑर्डर लगाने जा रहा हूँ। जैसे एस एल एम ऑर्डर खोला तो मेरे सामने ये ऑप्शन खुल गया, टी पी वन रख लेता हूँ, ये ट्रिगर प्राइस है एस एल एम में, और ये सी एन सी मैंने सेलेक्ट इसलिए नहीं करा क्योंकि हमें डिलीवरी लेनी ही नहीं। ये मैंने कोड कॉपी करा एंड कोड जनरेट करा एंड यहाँ से कॉपी करा, ये मेरा कोड जनरेट हो गया। अब मैं इधर गया एंड मैं चाहूँ तो दोबारा ट्रेंड लाइन डाल के काफ़ी सारे अलर्ट्स लगा सकता हूँ, बट मैं ऐसा नहीं कर रहा, एक ही उसी अलर्ट्स को एडिट कर दे रहा हूँ, जिससे कि बार बार मल्टी लाइन हो जाएगी तो मेरे को कंफ्यूजन होगा। बट काफ़ी लोग पूछते हैं कि सर जो चार्ट खोलते हैं उसी पे ऑर्डर जाएंगे, ऐसा नहीं है। आप जितने भी कंडीशन मैच बना के आपका जो भी डाटा होता है वो राइट साइड में सेव हो जाता है, आपने किस किस स्टॉक पे कि, कि, क्या क्या कंडीशन लगाई है, then alerts आएगा, आपका ऑर्डर चले जाएगा। ये मैटर नहीं करता, आपका चार्ट वो ओपन होना चाहिए। तो हम इसे सेव करते हैं। अब जैसे कि आप जानते हो ये एस एल एम ऑर्डर है और हमने इसे फ्रंट पे जाके ट्रिगर कराया। जैसे कैंडल मूवमेंट करेगी अलर्ट्स आया, हम उस पर गए और यहाँ पर वो ऑर्डर आएगा। अब मैं आपको एक Fyers की बात बता दूं, Fyers पे कई बार क्या होता है कि ऑर्डर नहीं आते, तो मैंने पहले बताया था हार्ड रिफ्रेश करना होता है। तो अब क्या करना है, आपको इस सेटिंग के आइकन पे क्लिक करना है एंड रिफ्रेश ट्रेडिंग कर देना है। जैसे आप इससे क्लिक करोगे तो आपका ऑर्डर यहाँ पर दिख जाएगा। तो मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको। हाँ जी, ये ऑर्डर आ गया, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये थोड़ा सा डिले ऑर्डर आया है। एंड आपको क्या करना है, आपको अगर ऑर्डर ना आए तो यहाँ पर रिफ्रेश ट्रेडिंग करनी है, आपका ऑर्डर आ जाएगा। तो मैं इसे भी कैंसिल कर देता हूँ, एक बार आपको दिखा देता हूँ। बाय साइड का ऑर्डर है, ऑर्डर टाइप स्टॉप है, जो एस एल एम ऑर्डर था उसका नाम इन्होंने स्टॉप दे रखा है, तो स्टॉप शो हो रहा है। एंड हमने इसे कैंसिल करा। उसे कैंसिल करने के बाद हम दूसरा ऑर्डर लगाते हैं, हम एस एल एम ऑर्डर लगाते हैं। हम दोबारा से गए अपने इस पर, हम Zerodha पे गए एंड Fyers पे गए। अब इधर क्लिक करा, फिर से हमने कोई सिंबल सेलेक्ट करा, एन टी पी सी कर लेते हैं, एन एस ई करा। सारे ऑर्डर मैं एन टी पी सी पे दिखा देता हूँ आपको। बाय करा एंड ये एस एल ऑर्डर है एंड इसके अंदर T P trigger price and P R price, मतलब जो प्राइस है कितने रुपए ऊपर कितने रुपए नीचे जो डालते हैं वो चीज़ डालनी जरूरी है। तो आप इसे परसेंटेज में भी कर सकते हैं एंड विदाउट परसेंट भी कर सकते हैं। तो मैंने इसे विदाउट परसेंट कर रखा है, कोड जनरेट करा, कॉपी करा, अपने Tradingview अकाउंट पे आया एंड मैंने इसके अंदर एडिट करा इस कोड को और इस कोड को मैंने इस तरीके से डाल दिया। जैसे ही डाला ये सेव हो गया। अब मैं इसे ट्रिगर कराता हूँ। तो मैंने जैसे ही यहाँ ट्रिगर कराऊंगा यहाँ अलर्ट्स आएगा, जैसे आपको पता है अलर्ट्स आया। हम अपने Fyers अकाउंट पे गए हम वेट करते ऑर्डर आने का। आप देख सकते हो स्टॉप लिमिट ऑर्डर आ गया। ये stop limit order stop order से काफ़ी फास्ट आया है। अगर ये ऑर्डर नहीं आए तो मैंने आपको बताया कि आप इस पर ट्रिगर करोगे आपको ऑर्डर शो हो जाएगा, पर बैक एंड में वो ऑर्डर लग गया है। आप इस चीज़ की चिंता नहीं करो। कई बार क्या होता है ऑर्डर बैक एंड में लग जाता है, पर ये Fyers के सर्वर में थोड़ी सी प्रॉब्लम है तो आपको दिखाता नहीं, पर रिफ्रेश करने पर दिखा देता है। तो ऐसी कोई चिंता की बात नहीं, बैक एंड में लग गया, आपकी क्वान्टिटी बाय हो गई है एंड थोड़ी देर में वो शो हो जाता है। तो मैं इसे भी कैंसिल कर देता हूँ। रेगुलर के हमने सारे ऑर्डर चेक कर लिए। अब हम कवर पर आ जाते हैं। हम दोबारा से अपने टूल पर गए जो सेंटेक्स जनरेट कोड है, यहाँ पर गए एंड फिर से Zerodha क्लिक करा, Fyers पे गए जिससे रीसेट हो जाए कोड, कवर लिया, यहाँ पर फिर से हमने एक सिंबल डाला। ये भी मैं आपको लिमिट में दिखाऊंगा। यहाँ दो ऑर्डर हैं मार्केट एंड वो, तो मैंने क्वांटिटी एक डाली, बाय करना है, लिमिट में बाय करना है, तो पी आर मतलब आपको जैसे पता है कि कवर ऑर्डर के अंदर प्राइस डालना पड़ता है कि कितना प्राइस के नीचे लेना चाहते हो लिमिट के अंदर, और एक एस एल डालना पड़ता है। तो मैंने एक रुपये नीचे लेना चाहता हूँ और एक रुपये का एस एल लेना चाहता हूँ, तो मैंने दोनों चीज़ बराबर कर दी, कोड जनरेट करा एंड देखते हैं ऑर्डर लगेगा नहीं लगेगा। मैं ऐसा करता हूँ दो रुपये चलो चलो एक एक रुपये कर देता हूँ। एंड मैं इधर गया एंड कोड के अंदर थोड़ा सा एडिट करा, जो पहले कोड था उसको रिमूव करा, ये को पहले का कोड है इसे रिमूव करा एंड नया कोड डाला, सेव करा एंड ट्रिगर कराएंगे हम दोबारा से। एंड जैसे मैं ट्रिगर कराऊंगा फिर से अलर्ट्स आ जाएगा। जैसे अलर्ट्स आता है मैं आपको दिखाता हूँ, ये अलर्ट्स आया, हम Fyers पे गए, वेट करते हैं हम ऑर्डर आने का, ये ऑर्डर आ गया। तो ये कवर ऑर्डर आ गया हमारा एंड जिसके अंदर ये दो ऑर्डर जो आपको दिख रहे हैं, I think एक ये आपका बाय ऑर्डर है जो हमने बाय करा और एक स्टॉप लॉस है जो सेल दिख रहा है। I think आप कवर ऑर्डर लगाते हो तो आपको पता होगा कवर ऑर्डर किस तरीके से दिखते हैं। तो मैं एक कैंसिल करूंगा, ऑटोमेटिक दोनों कैंसिल हो जाएंगे क्योंकि ये कवर ऑर्डर का ही पार्ट है। देखा मैंने एक कैंसिल करा, दोनों कैंसिल हो गए। तो मैंने कवर ऑर्डर भी आपको मार्केट में दिखा दिया। अब ब्रैकेट ऑर्डर पे आ जाते हैं। फिर से हमने Zerodha क्लिक करा, Fyers पे आए, ब्रैकेट ऑर्डर पे क्लिक करा, वन क्वांटिटी करा, सॉरी वन नहीं, यहाँ पर सिंबल नाम देना है तो मैंने एन टी पी सी दिया, एन एस ई करा, क्वांटिटी वन कर देता हूँ एंड बाय कर देता हूँ। अब यहाँ पर जो ब्रैकेट ऑर्डर चार तरह के ऑर्डर है, मार्केट को मैं आपको दिखाऊंगा नहीं, लिमिट दिखा देता हूँ, आप मार्केट भी लगा सकते हो, कोई ऐसी बात नहीं। एंड लिमिट के अंदर जो है इसमें एक चीज़ याद रखनी है, इसमें एस एल और एस ओ में परसेंटेज नहीं डलता, ओनली पी आर में परसेंटेज डलता है। इन फ्यूचर इनके अंदर भी परसेंटेज आ जाएगा, बट ब्रैकेट ऑर्डर में आप एस एस एल मतलब आपका स्टॉप लॉस और एस ओ मतलब आपका टेक प्रॉफिट स्क्वायर ऑफ। तो आपको पता है ब्रैकेट ऑर्डर में आपको टेक प्रॉफिट और स्टॉप लॉस दोनों डालना होता है, ये आप नंबर में डाल सकते हो, परसेंटेज में नहीं। तो मैंने पी आर वन करा, एस एल वन करा एंड ये सब वन वन कर दिया, जनरेट कोड करा, कोड आ गया, कॉपी करा एंड मैं फिर से इधर गया एंड कोड को मैंने चेंज करा, ये मैंने पुराने कोड को डिलीट मार दिया एंड न्यू कोड ऐड कर दिया। उसके बाद मैं इसे फिर से ट्रिगर कराता हूँ। जैसे आपको पता है ट्रिगर होगा तो यहाँ अलर्ट्स आएगा एंड आपको बेल की भी आवाज़ आएगी, ये आई वॉइस। एंड then आप यहाँ देख सकते हैं, सॉरी Fyers ये रहा, यहाँ देख सकते हैं ब्रैकेट ऑर्डर आ गया। तो ब्रैकेट ऑर्डर के अंदर ये एक एक ही ऑर्डर आता है, जब ये एग्जीक्यूट होगा तो ये ऑटोमेटिक बाय सेल आपको सब कुछ दिखाने लगेगा। अगर आप ब्रैकेट ऑर्डर डालते हो लिमिट में आपको पता होगा, तो it's mean ये वर्किंग कर रहा है। अब हम इसे बंद कर देते हैं।
ये भी मैंने काट दिया। अब हम फिर से आ जाते हैं ब्रैकेट ऑर्डर में, मैं आपको एस एल एम ऑर्डर डाल के दिखा देता हूँ। फिर से हम Zerodha पे क्लिक करेंगे, Fyers पे आएंगे। ये मैं बार बार Zerodha पे क्लिक करके Fyers पे इसलिए आता हूँ जिससे कि वो जो रीसेट कोड है वो रीसेट हो जाए, कुछ भी मिसमैच ना हो। एन टी पी सी कर देते हैं, एन एस सी कर देते हैं, क्वांटिटी वन कर देते हैं, बाय कर देते हैं and S L M order कर देते हैं। एस एल एम ऑर्डर में ये तीन चीज़ें आती है Zerodha के अंदर, सॉरी आप Fyers के अंदर। बाकी आप अगर उधर Zerodha में देखेंगे तो वहाँ ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी दे रखा है, पर ये Fyers में नहीं दे रखा। तो हम क्या करते हैं, हम वन डालते हैं, वन डालते हैं, तीनों में वन वन कर दिया, कॉपी करा। कॉपी करने के बाद फिर से हम अपने Tradingview अकाउंट में आए एंड यहाँ पर आने के बाद हमने इसके अंदर कोड को रिमूव करके नया कोड डाल दिया। तो आप ऐसे काफ़ी सारे अलर्ट सेट सेट कर दोगे जो भी आपकी कंडीशन है, और जो अलर्ट जैसे ही ट्रिगर होंगे आपके ऑर्डर लग जाएंगे। पर मैं ओनली फॉर वन पे दिखा रहा हूँ क्योंकि ये डेमो वीडियो है। एंड जैसे मैं इसे ट्रिगर कराऊंगा आपको पता है एक न्यू अलर्ट्स यहाँ पर आएगा, ये आया। एंड उसके बाद हम चलते हैं अपने Fyers अकाउंट पे एंड हम वेट करते हैं, ये ऑर्डर आ गया। आप ऑर्डर टाइप में देख सकते हो स्टॉप लिखा हुआ है और ब्रैकेट लिखा हुआ है, प्रोडक्ट टाइप ब्रैकेट है, मतलब ब्रैकेट ऑर्डर के अंदर स्टॉप लॉस मार्केट ऑर्डर लगा है। तो I think आप समझ गए होंगे जो इस ऑर्डर पे काम करते हैं। एंड मैं इसे रिमूव कर देता हूँ, गूगल पे सर्च कर लेना कि ये ऑर्डर किस काम में आता है, काफ़ी लोगों को पता नहीं होगा तो गूगल पे सर्च करेंगे उन्हें पता चल जाएगा। फिर से हम, हम नया ऑर्डर लगाते हैं। अब हम फिर से Zerodha पे क्लिक करेंगे, फिर Fyers पे क्लिक करेंगे, रीसेट होगी कोडिंग, इधर आए एंड यहाँ पर हमने एन टी पी सी डाला, फिर बाय करा एंड क्वांटिटी वन लेना चाहते हैं, बाय करना चाहते हैं एंड एस एल ऑर्डर, अभी एस एल एम देख लिया हमने, एस एल ऑर्डर करना चाहते हैं। एस एल एम ऑर्डर में आपको चार चीज़ें डालनी पड़ती है जो लिखा हुआ है। टी पी डाल दिया, ये परसेंटेज में भी डाल सकते हो, मैं वैसे नंबर में डाल रहा हूँ। पी आर भी परसेंटेज में भी डाल सकते हो, बाय डिफॉल्ट ये नंबर में आता है तो मैं नंबर में डाल रहा हूँ। एस एल और एस ओ अभी के लिए आप नंबर में ही डाल पाओगे, परसेंटेज सेलेक्ट करने पे भी वो परसेंटेज के साथ नहीं आएगा। मैं कोड जनरेट करता हूँ तो आप यहाँ देखोगे कि यहाँ पर वन ही आ रहा है। अगर आप परसेंटेज सेट भी कर दोगे जब भी ये नंबर में ही आएगा, क्योंकि ये ऑप्शन मैंने अभी बंद कर रखा है। मैंने कॉपी करा कोड, इधर गया, कोड के अंदर गया, इधर गया एंड यहाँ पर जाके मैं इस कोड को चेंज कर देता हूँ एंड सेव कर देता हूँ। तो आपको पता है यहाँ पर एक अलर्ट्स आएगा, ये अलर्ट्स आ गया और दो अलर्ट्स आ गए इस बार बत्तीस सेकंड चौंतीस सेकंड पे। ये दो इसलिए आ गए कि बिल्कुल मैंने उसके मुंह पे जाके कैंडल लगाई तो दो बार ट्रिगर हो गया, तो ऑर्डर भी हमारे दो आए होंगे। तो हम वेट करते हैं। तो अभी एक ऑर्डर दिख रहा है, दूसरा ऑर्डर इसलिए नहीं दिख रहा, I think वो रिफ्रेश नहीं हुआ, तो मैं इसे रिफ्रेश कर देता हूँ। यहाँ से ये गए और रिफ्रेश करा, आप देख सकते हैं वर्किंग ऑर्डर में टू दिख गए। तो ये सर्वर इशू है इनका, रिफ्रेश करते ही आपको ऑर्डर दिख जाता है, पर बैकएंड में लगा हुआ है ऑर्डर, वो अगर ट्रिगर होता तो आपकी पोजीशन बन जाती, पर आपको यहाँ नहीं दिख रहा था, रिफ्रेश करने पे आपको दिख जाता। तो आपने देख लिए ये दोनों ऑर्डर भी लग रहे हैं। आ जाते हैं हम दूसरी चीज़ पे।
तो मैंने ये सारी चीज़ें दिखा दी आपको। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन और दे रखा है, वो दे रखा है आपका कैंसल ऑर्डर। ये कैंसल ऑर्डर किस काम में आता है मैं दिखा दूं पहले आपको। ये एन टी पी सी सेलेक्ट कर लेता हूं मैं, कोई भी एक एक्सचेंज सेलेक्ट कर दिया, एन एस ई कर दिया, जनरेट कोड। ये ऑर्डर को कैंसिल करने में काम आता है अगर कोई आपकी ओपन पोजीशन है। ओपन पोजीशन जैसे आपने कोई लिमिट ऑर्डर लगा रखा है रेगुलर में या कवर के अंदर या ब्रैकेट के अंदर, तो आप उस सिंगल उसको टारगेट कर सकते हो कि भाई वो चीज उसका जैसे आप ये पूरा फिल अप करोगे तो वो कैंसिल हो जाए, तो इस तरीके से वो कैंसिल हो जाएगा ऑर्डर। बट अगर आप कवर ऑर्डर या ब्रैकेट ऑर्डर के अंदर, एक चीज का याद रखना, अगर आपने पोजीशन ले रखी है उस चीज के अंदर तो वो पोजीशन एग्जीक्यूट हो जाएगी। तो अभी के लिए मैं इस चीज को दिखाने के लिए आपको क्या करता हूँ, एक एग्जाम्पल के लिए मैं जाता हूँ इधर Fyers पे गया एंड Fyers पे जाने के बाद मैं है ना एक नॉर्मली एक पोजीशन ले लेता हूँ आपके सामने। तो मैं यहाँ पर ऑल में गया एंड ऑल में जाके एक बार एन टी पी सी का चार्ट खोल लेता हूँ। ऑर्डर लग जाएंगे, नौ तीन बज के दो मिनट हो रहे हैं, I think order लग जाएंगे। तो मैं क्या करता हूँ, मैं एक बाय सेल का बॉक्स खोल लेता हूँ। ये बाय सेल का बॉक्स खोल लिया मैंने, बाय ऑर्डर लगाया एन टी पी सी पे एंड लिमिट में गया एंड मैंने एक लिमिट ऑर्डर में एक सौ ग्यारह रुपये पे ऑर्डर लगा दिया। एग्जाम्पल के लिए ये बोर्ड से लगा हुआ है, ये आप इस चीज़ को ध्यान रखना। मैं रेगुलर कर दूँ पहले, रेगुलर के अंदर एक सौ ग्यारह रुपये पे मैंने एक बाय ऑर्डर लगा दिया। तो अब ये क्या है, मेरा पेंडिंग ऑर्डर में है, ठीक है जी। अब मैं क्या करता हूँ, ये मैंने जो कैंसिल कोड की कमांड बनाई है तो ये ओपन ऑर्डर है, ये ओपन ऑर्डर ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। फिर से जनरेट करता हूँ कोड, कॉपी करता हूँ, इधर गया तो ये कैंसिल ऑर्डर करने के लिए होता है, पर ये ओपन ऑर्डर को कैंसिल करेगा। अगर ब्रैकेट ऑर्डर के अंदर ये सिंबल मैंने सेलेक्ट करा होता, उसमें पोजीशन होती तो उसे एग्जिट एग्जिट कर देता, उस पोजीशन को काट देता। तो I think आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो मैं दिखाता हूँ, मैंने ट्रिगर कराने के लिए डाला, जैसे अलर्ट्स आएगा ये अलर्ट्स आया एंड हम Fyers पे गए एंड Fyers पे जाने के बाद हम देखेंगे ये ऑर्डर जा रहा है नहीं जा रहा। अभी तक तो ये गया नहीं, I think code में कुछ मिसमैच हो गया है या कुछ हो गया। जब भी हम एक बार रिफ्रेश करके देख लेते हैं, हमने रिफ्रेश करा, रिफ्रेश करने पे भी नहीं गया। ओके, मेरे को समझ आ गया क्यों नहीं गया, मैं आपको दिखा देता हूँ। क्योंकि हमने जो यहाँ सिंबल लिया है ना वो गलत लिया है, एन सी सी लिया है, और जबकि हम किसको ट्रिगर करा रहे हैं, हम करा रहे हैं एन टी पी सी को। तो हम चेंज करते हैं इसे एन टी पी सी, क्योंकि बहुत देर से मैं एन टी पी सी ले रहा था एंड लास्ट टाइम में मैंने कुछ गलत ले लिया। अब फिर से मैं इस कोड को जनरेट करता हूँ तो एन टी पी सी ऊपर लिखा हुआ आ गया एंड कॉपी करा कोड, फिर से गए एंड मैं फिर से इस कोड के अंदर चेंज करता हूँ। अगर हमारी कोडिंग गलत है तो हमारा ऑर्डर जब भी नहीं जाएगा, या एक्सचेंज ने उस चीज़ पे ऑर्डर लगाने के लिए मना कर रखा है कि हाँ आज कवर ऑर्डर नहीं लगेंगे, स्किप पे और ब्रैकेट ऑर्डर नहीं लगेंगे, जब भी ऑर्डर नहीं जाएगा। अदरवाइज आपके सारे ऑर्डर जाएंगे। ये दो रीजन हो सकते हैं कि आपका ऑर्डर नहीं जा रहा, तो आपको इन दोनों में से एक रीजन को देखना है कि, कि रीजन क्या है। तो हम ट्रिगर कराते हैं, ट्रिगर कराते ही अलर्ट्स आएगा, अलर्ट्स आया, Fyers पे गए एंड वेट करते हैं ये ऑर्डर कैंसिल होता है नहीं।
तो ये देखिए आपके सामने खुद ही कैंसिल हो गया। पर अगर ये कवर ऑर्डर के अंदर मेरी पोजीशन होती तो ये एग्जिट हो जाती, और कवर ऑर्डर के अंदर अगर मैंने ओपन ऑर्डर लगा रखा होता इसी सिंबल पे तो ये कैंसिल हो जाता। तो ये कैंसिल ऑर्डर दो काम करता है, ये ओपन पोजीशन को क्लोज करता है एंड अगर कवर और ब्रैकेट ऑर्डर के अंदर आपने पोजीशन ले रखी है तो उसे क्लोज करता है, क्लोज मतलब एग्जिट करता है। तो I think आप समझ गए होंगे। अब आ जाते हैं हम तीसरी चीज पे। अब ये ऑप्शन है फुल्ली एल्गो को एंड ब्रैकेट, मतलब कवर एंड ब्रैकेट। ये काम करता है जैसे कि काफ़ी लोग हैं, मैं एक इंडिकेटर लगा के दिखा देता हूँ आपको। एक मैं सुपर ट्रेंड इंडिकेटर ले लेता हूँ आपके सामने। मैं इधर गया एंड मैंने पहले सारी चीज़ें रिमूव करी एंड इधर गया एंड सुपर ट्रेंड को ले लेता हूँ। मैंने सुपर ट्रेंड सर्च करा एंड ये सुपर ट्रेंड को ले लिया। ये अभी दो मिनट में लोड हो जाएगा। ये सुपर ट्रेंड आ गया। तो काफ़ी सारे लोग हैं वो क्या चाहते हैं कि वो एक इंडिकेटर या कोई भी स्क्रिप्ट लगा दी, वो चाहते हैं कि जब बाय हो, जैसे उन्होंने सौ क्वांटिटी यहाँ से बाय करी तो जब सेल आए तो पुरानी ट्रेडिंग को क्लोज करे जो हमने पीछे बाय करा था एंड नई शॉर्ट कर दे जैसे सेल का सिग्नल आया। तो इसके लिए इसे कहते हैं फुल्ली ऑटोमेशन, मतलब पोजीशन ऑटोमेटिक पीछे वाली क्लोज होती है एंड आगे वाली दल जाती है, मतलब आपकी कैरी और कैरी फॉरवर्ड होती रहती है, पोजीशन फुल्ली ऑटोमेटिक चलती रहती है जब तक आप बंद नहीं करते। तो उसके लिए वो वाला कोड है जो अभी आपको दिखा है फुल्ली ऑटोमेटिक। फुल्ली ऑटोमेशन आप फुल्ली एल्गो आप कवर ऑर्डर और ब्रैकेट ऑर्डर पे कर सकते हो। कोई भी स्क्रिप्ट लोगे, मतलब कोई भी सिंबल लोगे, N T P C, yes bank वगैरह वगैरह, उसके अंदर अगर ये कोड बना के लगा देते हो तो पुरानी पोजीशन को क्लोज करेगा या नई पोजीशन लगा देगा। अब कई लोगों के मन में सवाल आएगा, जब वो सुबह स्टार्टिंग करते हैं तो उनकी कोई पुरानी पोजीशन तो होगी नहीं, तो क्लोज क्या करेगा? तो ऐसे में वो फॉल्स कर देगा। फॉल्स मतलब वो चलेगा, कोड चलेगा, पर उसे पुरानी पोजीशन कोई मिलेगी नहीं तो उसे क्लोज ही नहीं करेगा, वो सीधे आपकी बाई की पोजीशन डाल देगा। Then cell का सिग्नल आएगा तो सेल में उसे देखेगा कि पुरानी पोजीशन कोई है तो देखेगा कि हाँ बाई की पोजीशन है, पहले उसे क्लोज करेगा एंड सेल फिर आपकी शॉर्ट कर देगा। तो इस तरीके से आपकी कैरी फॉरवर्ड होती रहेगी पोजीशन और फुल्ली ऑटोमेशन आप जब तक स्क्रिप्ट बंद नहीं करोगे जब तक चलती रहेगी। I think आपको समझ आ गया होगा Fyers पे कोड कैसे काम करते हैं। एंड इसी तरीके से Zerodha एंड Upstox पे करते हैं काम। एलेक्स ब्लू पे अभी हमने कुछ भी ऐड नहीं करा तो उसकी कोडिंग अभी कमिंग सून है, क्योंकि हमने अभी अपने बॉट के अंदर एलेक्स ब्लू को ऐड नहीं करा। तो I think आपको समझ आ गया होगा। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, तो आप हमारे Telegram Group में ज्वाइन हो सकते हो, वहाँ आप क्वेश्चन कर सकते हो। एंड uh, मैं अपना WhatsApp number and calling number आप डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उस पर Call करके जान सकते हो। एंड कोई प्रॉब्लम आती है तो एनी डेस्क डाउनलोड करके आप मुझे Call कर सकते हो। Thank you for watching this video and bye.